हेलो एवरीवन, ये है basic calculation series की वीडियो नंबर 26 जिसमें हम time and work के questions डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहली जो वीडियो है वीडियो नंबर 25, उसमें मैंने time and work से रिलेटेड कुछ बेसिक questions आपको कराए हैं। इस वीडियो से पहले उसको ज़रूर देख लेना, उसके बाद ये देखना। ये जो questions हैं competitive exams में अक्सर पूछे जाते हैं और मैं आपको एक आसान तरीके से time and work को सॉल्व करना यहाँ पे सिखाऊंगी। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट question, question है A can finish two by fifth of a work in six days. तो एक बंदा है ए, वो टू बाई फिफ्थ काम, कोई एक काम है उसका दो बटे पाँच, टू बाई फाइव हिस्सा छः दिन में ख़त्म करता है, ठीक है। और एक वही एक बंदा है बी, वो किसी और उसी काम का थ्री बाई फोर्थ पार्ट जो है छः दिन में ख़त्म करता है, ठीक है। तो दोनों की एफिशिएंसी यानी काम करने की जो लेवल है, काम करने की जो क्षमता है वो अलग-अलग है। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये एक्चुअल में उस काम को कितने दिन लगा रहे हैं करने में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमें पूरे काम के डेज नहीं दिए हुए, यहाँ पे हमें दिया हुआ है वो दो बाय पाँच काम जो है छः दिन में कर रहा है। तो सबसे पहले ए का केस देखते हैं। अगर वो हमें निकालना ही है कि सारा का सारा काम वो कितने दिन में कर लेगा, ठीक है। तो देखो टू बाय फाइव काम का मतलब क्या है, टू बाय फिफ्थ का मतलब क्या है, अगर टोटल काम पाँच हैं, अगर टोटल वर्क जो उसको करना है वो पाँच है, उसमें से वो दो काम सिर्फ छः दिन में कर रहा है, ठीक है। दो काम, ध्यान से सुनना इस बात को, दो वर्क वो छः दिन में कर रहा है, टू वर्क वो सिक्स डेज में कर रहा है, तो एक काम वो सिक्स अपॉन टू डेज में करेगा, यानी कि एक काम वो तीन दिन लगाएगा करने में, एक काम को वो करने में तीन दिन लगाएगा। और टोटल कितने काम है, टोटल है पाँच, दो पाँच में से दो काम वो छः दिन में कर रहा था, तो पूरे के पूरे पाँच अगर वो काम करेगा तो कितने दिन लगाएगा, एक काम को करने में तीन दिन लग रहे हैं, तो पाँच काम को करने में कितने दिन लगेंगे, फिफ्टीन डेज। कैसे पता चला, three into fif three into five कर दोगे, थ्री डेज लग रहे थे एक काम के लिए, पाँच काम को करने के लिए फाइव इंटू थ्री, पंद्रह दिन लगेंगे। तो ए जो है एक काम को फिफ्टीन डेज में कंप्लीट करता है। अब आते हैं हम बी के केस में। बी के लिए हो रहा है कि थ्री बाय फोर्थ काम वो छः दिन में करता है। थ्री बाय फोर्थ का मतलब क्या है, चार में से चार टोटल काम है, उसमें से तीन काम वो छः दिन लगाता है करने में, यानी तीन काम वो कर रहा है सिक्स डेज़ में, तो एक काम वो कितने दिन में करेगा, दो दिन में। तीन काम कर रहा है छः दिन में, तो एक काम वो दो दिन के अंदर कंप्लीट करता है। तो वो टोटल चार काम, ये जो बेस में जो चार है, फोर वर्क कितने दिन में कर लेगा, फोर वर्क कितने दिन में कर लेगा, टू इंटू फोर कर दीजिए, एट डेज़ में वो कंप्लीट कर लेगा। तो यहाँ पे मुझे बी की एफिशिएंसी पता चल गई कि वो सारा का सारा काम आठ दिन में कंप्लीट कर लेता है।
अब आगे देखते हैं question क्या कह रहा है। In how many days they will both finish the work completely. कितने दिन में वो दोनों अगर मिलकर काम करेंगे तो कितने दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। ये बिल्कुल अब वैसा question बन गया जैसे हम पिछली वीडियो में प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो अब क्या करना है, हमें 15 और 8 का सिर्फ एलसीएम लेना है। 15 है 8, मतलब ऐसा कोई नंबर देखना है जो दोनों की टेबल में आए, तो एलसीएम आएगा 120। 120 में 15 कब आता है, 8 पे आता है, एंड 120 8 की टेबल में 15 पे आता है, राइट। इससे हमें क्या पता चलता है, देखो ये है टोटल Work, इसलिए मैंने बोला पहले पिछली वीडियो ज़रूर देख लेना, तभी ये, ये प्रोसेस पूरा बहुत अच्छे से समझ में आएगा। नहीं भी देखिए तो भी मैं आपको कोशिश करती हूँ यही समझाने की। देखो ए काम 15 दिन में कर रहा है, बी एक काम को 8 दिन में कर रहा है। तो अगर मान लेते हैं, ये हमने एज्यूम किया है, लेट किया है, सपोज किया है कि ये टोटल काम जो है 120 है, ठीक है। अब उस 120 काम को ए जो है आठ, एक दिन में 8 काम कर रहा है। अगर ए को 15 दिन लग रहे हैं 120 काम करने में, तो इन दोनों को डिवाइड करेंगे, यानी वो डेली 8 काम कर रहा होगा। डब्लू मतलब Work लिख रही हूँ मैं यहाँ पे, 8 काम कर रहा होगा एक दिन में, वन डे में। इसी तरह से 120 टोटल काम है, 8 दिन में उसने सारा काम कंप्लीट कर दिया, तो बी जो है वो 15 काम कर रहा होगा, 15 Work कर रहा होगा एक दिन में, राइट। एक दिन में ए 8 काम कर रहा है, बी 15 काम कर रहा है, तो दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे, 15 प्लस 8 कितना आएगा, it will be 23 Work, ठीक है। अब वो पूछ रहा है in how many days they will both finish the work completely, कितने दिन में वो दोनों सारा का सारा काम कंप्लीट कर लेंगे। तो एक दिन में वो काम, ये जो है, ये जो 23 आया है वो 23 एक दिन में कर रहे हैं कंप्लीट, ठीक है। तो सारा का सारा काम कितना है, हमने एज्यूम किया था 120, तो आपको कुछ नहीं करना, 120 को ये टोटल Work है इसको 23 से डिवाइड कर दो, so that you can get कि कितना टाइम उन दोनों को एग्जैक्ट लगेगा साथ में काम करने पे। तो ये फ्रैक्शन में आएगा five, five by twenty three days. तो इसका मतलब है 5 दिन तो टोटल लगेंगे और बाकी का जो छठा दिन होगा, सिक्स्थ डे होगा, वो उसमें से five by twenty three part जो है उनको लगेगा काम को कंप्लीट करने में। I hope आपको ये question समझ आया होगा। अगर नहीं आया है तो एक बार और फिर से थोड़ा स्लो डाउन करो स्पीड को वीडियो की और फिर देखो, और एक बार बिना देखे प्रैक्टिस करो करने की, तो अच्छे से समझ में आएगा। इसी तरह के और 2-4 question लेते हैं। नेक्स्ट question है A finishes five by six of the work in 10 days. तो ए जो है वो यहाँ पे question है, ये मैं आंसर सॉल्यूशन करूँगी। So A finishes five by six of the work in ten days. A जो है फाइव बाय सिक्स काम, कोई काम है उसका पाँच बटा छः हिस्सा दस दिन में कंप्लीट करता है। ठीक है, इसका मतलब क्या है इस बात का वो समझो फिर से। फाइव बाय सिक्स का मतलब है छः काम में से टोटल काम जो है वो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, छः काम में से पाँच काम वो दस दिन में कर रहा है। तो एक्चुअल में तो वो पाँच काम दस दिन में कर रहा है, है ना। Five work equals to ten days. तो एक काम में, एक काम कितने दिन में कर रहा होगा, दो दिन में कर रहा होगा। ठीक है, अब एक काम अगर वो दो दिन में कर रहा है तो टोटल छः काम कितने दिन में कंप्लीट कर लेगा, सिक्स Work कितने दिन में कंप्लीट कर लेगा, two into six twelve days में। ठीक है, तो एक ही एफिशिएंसी तो मुझे यहाँ पे पता चल गई कि वो बारह दिन में पूरा का पूरा काम ख़त्म कर लेता है। अब आते हैं बी पर। बी के लिए केस दिया हुआ है four by fifth of the work in eight days में कंप्लीट करता है वो। फोर बाय फिफ्थ, इसका मतलब क्या है, टोटल पाँच काम है, पाँच में से चार करने में उसको आठ दिन लग रहे हैं। तो चार करने में, चार काम करने में उसको आठ दिन लग रहे हैं, तो एक काम करने में उसको कितना दिन लग रहा होगा, उसको दो दिन लगेगा। एक काम को करने में दो दिन लगेगा। ठीक है, जब एक काम को करने में दो दिन लग रहा है तो पांच काम पूरे के पूरे टोटल पांच काम वो कितने दिन में कंप्लीट कर लेगा, फाइव इंटू टू कर दो, फाइव Work वो टेन डेज में कंप्लीट कर लेगा। ठीक है, तो बी की एफिशिएंसी क्या आई, वो पूरा का पूरा काम दस दिन में कंप्लीट कर लेता है। अब आगे हम देखते हैं इसको। question कह रहा है ए प्लस बी मिलकर, ये इसका मतलब है कि दोनों मिलकर कितने दिन में उस काम को कंप्लीट कर लेंगे। तो कैसे करना है, ए ले रहा है बारह दिन, बी ले रहा है दस दिन, ए और बी साथ में कितने दिन लेंगे वो कैसे निकालेंगे, दोनों का एलसीएम लो, टेन और ट्वेल्व का एलसीएम आएगा सिक्सटी। ठीक है, एक ऐसा नंबर जो दोनों की टेबल में आता हो, ट्वेल्व फाइव इज़ सिक्सटी और सिक्स ये सिक्स पे आता है, टेन सिक्स का। अब मुझे इससे क्या पता चला, देखो ए जो है बारह दिन में सारा का सारा काम कर लेता है और हमने एज्यूम किया कि टोटल Work ये है। ठीक है, टोटल Work ये है, तो बारह दिन में साठ काम कंप्लीट कर रहा है, तो डेली कितना काम कर रहा होगा, एक दिन में कितना काम कर रहा होगा, पाँच काम। इसी तरह बी जो है वो दस दिन में साठ काम, टोटल काम कंप्लीट कर दे रहा है, तो वो एक दिन में कितना काम कर रहा होगा, फाइव सिक्स Work, दोनों को डिवाइड कर दो, सिक्स काम एक दिन में कर रहा होगा। ठीक है, अब दोनों मिलकर काम करेंगे तो एक दिन में, एक दिन में दोनों कितना काम कर लेंगे, ए कर रहा है पाँच काम और बी कर रहा है छः काम, तो एक दिन में वो ग्यारह काम कंप्लीट कर लेंगे, इलेवन Work, राइट। तो अब वो पूरा का पूरा साठ काम कितने दिन में कर लेंगे, सिक्सटी बाई इलेवन कर दो, you will get your answer, five five by eleven इसका आंसर आएगा डेज में। ये दिन लगेंगे उनको दोनों को मिलकर सारा का, का सारा काम कंप्लीट करने में।
अब question नंबर थ्री देखो, सेम उसी तरह का question है लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे चेंज है। ए जो है एक काम को, मतलब थ्री बाई फोर्थ काम को चौबीस दिन लगाता है करने में, और वहीं ए और बी साथ में अगर काम करें तो फाइव बाई सिक्स काम वो दस दिन में कंप्लीट कर देते हैं। तो इस बार question ये है कि बी अकेला अगर करेगा तो कितने दिन में कंप्लीट करेगा। अगर आपको थोड़ा भी समझ में आ रहा है ये जो questions मैं करा रही हूँ, तो इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करो, इस कोशिश करो इसको सॉल्व करने की, और फिर इसको वापस प्ले करके चला के देखना कि आप सही कर रहे हो कि नहीं। ठीक है, तो अभी इसको हम देखते हैं कैसे करना है। सबसे पहले ए की बात करेंगे। ए जो है, यहाँ पे मैं ए की बात करती हूँ। ए जो है थ्री बाय फोर काम, ठीक है, चौबीस दिन में कर रहा है, तो वो चार में से टोटल Work is four, चार में से तीन काम चौबीस दिन में कर रहा है, तो three work has been done by A in twenty four days, right. तो एक काम वो कितने दिन में कर रहा होगा, आप इसको थ्री से डिवाइड कर दो तो आठ दिन लगाएगा वो करने में, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, राइट। तो एक काम आठ दिन में करेगा, टोटल है वही चार काम, तो फोर Work, बिल्कुल यूनिटरी मेथड है और कुछ नहीं है, एक की वैल्यू निकाल रहे हैं और फिर चार जितनी चाहिए उतने की निकाल रहे हैं। तो फोर जो है चार काम वो कितने दिन में कर लेगा, eight into four that is thirty two days. A अगर अकेला काम कर रहा हो तो बत्तीस दिन में वो सारा का सारा काम ख़त्म कर लेगा। अब आते हैं, हमें केस दिया हुआ है ए प्लस बी का, ये दोनों मिलकर काम कर रहे हैं फाइव बाई सिक्स, ठीक है, और कितने दिन में कर रहे हैं, दस दिन में ख़त्म कर रहे हैं। तो टोटल काम है छः, उसमें से कर पा रहे हैं पाँच दस दिन में, तो पाँच काम दस दिन में कर रहे हैं, सॉरी टेन डेज़ में कर रहे हैं, तो एक काम वो दोनों मिलकर दो दिन में कर रहे होंगे। डिवाइड कर दो टेन को फाइव से, ठीक है। अब क्या करना है, टोटल है वही छः काम, तो सिक्स Work वो लोग कितने दिन में करेंगे, टू इंटू सिक्स कर दो, बारह दिन में करेंगे, ठीक है, बारह दिन में कंप्लीट कर लेंगे। अब आ जाते हैं, हमारा ये question बिल्कुल वही पहले जैसे question हो गया है। ए जो है वो, ए जो है अकेला थर्टी टू दिन लगा रहा है और ए और बी दोनों कर रहे हैं तो बारह दिन लग रहे हैं। तो अब आपको क्या करना है, इनका एलसीएम लेना है। इनका एलसीएम आएगा नाइन्टी सिक्स, थर्टी टू के टेबल में नाइन्टी सिक्स थ्री पे आता है, ट्वेल्व की टेबल में नाइन्टी सिक्स एट पर आता है। इससे आपको ये पता चल रहा है कि वो तीन काम एक दिन में कर रहे हैं और ए और बी मिलकर आठ काम एक दिन में कर पा रहे हैं, ठीक है। तो अब मुझे बताना है सिर्फ बी अकेला करेगा तो कितने दिन में काम करेगा। देखो ए अकेला कर रहा है तीन, तीन काम, ए और बी मिलकर आठ काम कर पा रहे हैं, तो बी के आने से कितना और एक्स्ट्रा काम हो रहा है, पाँच काम। सिर्फ बी अकेला एक दिन में एट माइनस थ्री यानी कि पाँच काम करेगा।
राइट, पाँच काम करेगा। अब टोटल काम कितना है? 96। ये जो हम एलसीएम लेते हैं वो टोटल Work एज्यूम करते हैं। टोटल काम कितना करना है? 96। तो बी अगर लगा रहेगा तो 96 काम डेली पाँच पाँच करके कितने दिन में कंप्लीट करेगा, आपको बस इसको डिवाइड करना है। Your answer will be nineteen one by five days. Next question देखते हैं। ये question है A is thrice efficient of B. ये थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ है तो ध्यान देना। इस बात का मतलब क्या है, A is thrice efficient of B. Efficient मतलब ए जो है बी से तीन गुना ज़्यादा काम करता है। एफिशिएंसी मतलब, अ, उससे ज़्यादा, उस बी के मुकाबले ज़्यादा काम कर पा रहा है। कितना? तीन गुना ज़्यादा कर पा रहा है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं ए, यहाँ पे हम लिखते हैं बी। तो देखो A is thrice efficient, thrice मतलब तीन गुना। तो अगर इसका मतलब क्या है, बी अगर एक काम कर रहा है तो इससे तीन गुना ज़्यादा ए कर पा रहा है। तो इसको तीन गुना कर दो, इंटू थ्री कर दो, थ्री आएगा, वन इंटू थ्री थ्री। तो ए अगर तीन काम कर रहा है तो बी एक काम कर पा रहा है, राइट। ये इनकी एफिशिएंसी दी हुई है। आगे बढ़ते हैं, they both finish a work in twelve days. ये दोनों मिलकर अगर कोई काम करते हैं ना तो वो बारह दिन में ख़त्म करते हैं, बारह दिन में जाके वो काम ख़त्म करेंगे, ठीक है। Then in how many days A alone B alone will finish the work. तो आपको बताना है ए अगर अकेले काम करे और बी अगर अकेले काम करे तो टोटल कितने डेज में ये दोनों काम ख़त्म कर देंगे, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ए तीन काम कर रहा है, बी एक काम कर रहा है, दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, चार काम कर पाएंगे, फोर Work. चार काम कर पा रहे हैं, बारह दिन तक, अ, काम कर रहे हैं और पूरा काम कंप्लीट कर रहे हैं, तो टोटल काम कितना रहा होगा, टोटल Work. इस बात को ध्यान से समझना, टोटल Work कितना रहा होगा। बारह दिन तक उन्होंने लगातार काम किया, एक बंदा एक काम कर रहा है, एक तीन कर रहा है, यानी डेली वो चार काम कंप्लीट कर रहे हैं, डेली चार काम बारह दिन तक चला, तो टोटल काम कितना कंप्लीट हुआ, twelve into four forty eight work, ठीक है। टोटल जो है फोर्टी एट Work रहा होगा। अब इस फोर्टी एट काम को अगर ए अकेला करेगा, ध्यान से सुनना इस चीज़ को भी, अगर ए अकेला अपने एफिशिएंसी से इस पूरे के पूरे काम को कंप्लीट करता तो कितने दिन में कर लेता, फोर्टी एट टोटल Work है डिवाइड बाय उसकी एफिशिएंसी, यानी कि वो इसको सिक्सटीन डेज में कंप्लीट करता। और बी अगर अकेले इस काम को करता है, वो एक ही काम कर रहा है डेली और फोर्टी एट काम है, तो कितने दिन लगेंगे, फोर्टी एट डेज लगेंगे। फोर्टी एट डिवाइड बाय वन, रोज़ एक एक काम करेगा, फोर्टी एट डेज में कंप्लीट करेगा। तो ये आपका आंसर है। ये questions जो है समझाने में मुझे टाइम लग रहा है, लेकिन जब आप इनको सीख जाओगे तो कई बार ओरली भी आप इनको सॉल्व कर सकते हो, कैलकुलेशन की या इतने लंबे लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको।
अब अगला question जो है वो इसी तरह के question का थोड़ा सा डिफरेंस है, छोटा सा डिफरेंस होगा माइनर सा, देखते हैं उससे पूरा question का जो मीनिंग है वो कैसे चेंज होता है। ये question कह रहा है A is thrice more efficient than B. यहाँ पे एक वर्ड है मोर जिसको मैंने हाईलाइट भी किया है। अब पिछले question में क्या था, A is thrice efficient of B, तो ए और बी का जो रेशो था, अगर ए बी एक काम कर रहा है तो ए तीन कर रहा था, क्योंकि उससे ज़्यादा एफिशिएंट था, बी से ज़्यादा तीन गुना ज़्यादा एफिशिएंट था। ये पिछले question की बात थी। अब इस question में क्या कह रहा है, A is thrice more efficient than B. तो यहाँ पे जो रेशो बनेगा, अगर बी एक काम कर रहा है तो अगर बी एक काम कर रहा है तो ए उससे तीन ज़्यादा, तीन गुना ज़्यादा काम करेगा। तो एक तो करेगा ही करेगा, तीन गुना ज़्यादा यानी प्लस थ्री कर दो, यानी चार काम कर रहा होगा। तो यहाँ पे मोर वर्ड का ये डिफरेंस है, ध्यान रखना। A is thrice more efficient का मतलब है बी के जितना काम तो कर रही है, लेकिन उसके अलावा तीन गुना काम और कर पा रहा है, ठीक है, तीन गुना ज़्यादा एफिशिएंट है। मोर वर्ड यानी आपको उसके बी के काम में तीन गुना और बढ़ाना है। तो इनका रेशियो हो गया फोर इज टू वन। पिछले question में रेशियो था थ्री इज टू वन। देखो एक मोर वर्ड ने पूरा question का जो है डिजिट्स चेंज कर दिया। अब आगे का question सेम वही है। मैं चाहूँगी कि आप ये question आप सॉल्व करो और कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बताओ। अब हम नेक्स्ट question देखते हैं। A is forty percent efficient of B and they both can finish a work in eight in six days. Find A alone and B alone. इसका मतलब है ए अकेला काम करे तो कितना दिन में करेगा और बी अकेले काम करे तो कितने दिन में कंप्लीट करेगा, ये आपको निकालना है। दिया क्या हुआ है, A is forty percent efficient of B. इस बात का मतलब अगर समझ आ गया तो question आसानी से सॉल्व कर पाओगे। Forty percent efficient of B का मतलब है जितना भी बी काम कर पा रहा है, मान लेते हैं बी जो है सौ परसेंट काम करता है, ठीक है, इसको समझने के लिए ऐसे समझो कि बी हंड्रेड परसेंट काम कर लेता है, उसका उस हंड्रेड परसेंट का ए जो है सिर्फ चालीस परसेंट एफिशिएंट है, यानी उस हंड्रेड परसेंट का सिर्फ चालीस परसेंट ही ए काम कर पाता है, ठीक है। तो इनका काम करने का यानी एफिशिएंसी का जो रेशियो है वो क्या होगा, ज़ीरो से zero cancel, four and ten cancel, two is to five. तो अगर बी जो है, इस बात से देखो उन्होंने रेशियो दिया हुआ है इनकी एफिशिएंसी का, बी अगर पाँच काम कर रहा है तो ए जो है सिर्फ फोर्टी परसेंट काम कर पाता है उसका, यानी कि दो काम कर पाता है। तो आपको यहाँ से टू इज टू फाइव इनके काम करने का रेशियो मिल जाएगा। बाकी question बिल्कुल पिछले question जैसा हो गया है। अब ध्यान से सुनो कैसे करना है।
अब question में दिया हुआ है ए और बी दोनों मिलकर छः दिन में उस काम को कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। ए डेली दो काम कर रहा है, बी डेली पाँच काम करता है, तो टोटल काम ये मिलकर कितना कर रहे हैं, सात Work कर रहे हैं, ठीक है। सात काम डेली कर रहे हैं, छः दिन तक काम कर रहे हैं, तो सेवन सिक्स टोटल Work जो होगा, टोटल काम कितना रहा होगा, सेवन सिक्स forty two, forty eight, forty two जो है काम रहा होगा इनका टोटल। ए दो कर रहा है, बी पाँच कर रहा है, छः दिन तक लगे हुए हैं, तो टू और फाइव सात काम वो मिलकर हर दिन कर रहे हैं, तो सेवन Work छः दिन तक चला, यानी फोर्टी टू काम इन्होंने मिलकर किया होगा छः दिन में। ये बात समझ में आई। आगे बढ़ते हैं। अब question बहुत आसान है। ए अकेला अगर उस काम को करेगा तो कितने दिन में कर लेगा, तो ए भाई लगा पड़ा है और डेली दो ही काम कर पा रहा है, फोर्टी टू टोटल काम है, बयालीस काम करना है उसको और डेली दो ही कर पा रहा है, तो ट्वेंटी वन डेज़ में पूरा काम ख़त्म करेगा। और बी अकेला अगर काम करेगा तो वो थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट है, वो पाँच काम डेली करता है, फोर्टी टू काम है उसके पास, तो इसको डिवाइड करोगे you will get eight two by five days, तो वो जो है लगभग आठ या सवा आठ दिन में काम को कंप्लीट कर देगा। अब हम देखते हैं एक और question, इसमें भी हल्का सा चेंज है, बस आपको इस मोर वर्ड पे ध्यान देना है। पिछले question में था A is forty percent efficient of B, तो पिछले question की बात मैं लिख रही हूँ, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट लिया तो ये फोर्टी परसेंट लिया, बी का फोर्टी परसेंट ही कर पा रहा है ये, ठीक है। तो रेशो बन रहा था टू इज टू फाइव, इन दोनों को काट पीट के। अब इस question में क्या बोल रहा है, इन question में कह रहा है A is forty percent more efficient of B, तो यहाँ पे देखो मान लेते हैं फिर से बी हंड्रेड परसेंट काम करता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट कुछ काम कर रहा है, ए जो है इसका फोर्टी परसेंट ज़्यादा एफिशिएंट है, तो सौ तो काम कर पा रहा है, फोर्टी और कर पा रहा है, फोर्टी ज़्यादा होना मोर वर्ड का मतलब है फोर्टी ही नहीं है, फोर्टी ज़्यादा है इससे, तो ये जितना भी कर रहा है इससे चालीस ज़्यादा, तो मान लो ये हंड्रेड परसेंट कर रहा है तो hundred percent plus forty percent, तो ये वन फोर्टी परसेंट कर रहा होगा, ठीक है। तो इन दोनों के काम करने का रेशो यहाँ से मुझे क्या मिलता है, ज़ीरो से ज़ीरो काट दो, fourteen and ten, seven is to five. तो ए की एफिशिएंसी सात है काम करने की, सात काम करने की, और बी की एफिशिएंसी पाँच काम करने की है एक दिन में, राइट। इसके आगे का question बिल्कुल पिछले question जैसा है, ये आप सॉल्व करो, कमेंट बॉक्स में मुझे लिखो इसका आंसर क्या आएगा।